हाँ जी मेरे सीयूईटी एस्पिरेंट्स, तो आपने गाना सुना होगा कि कोयले की खान में हीरे को पहचानते, तो ये वो वीडियो है जो सभी इंग्लिश लैंग्वेज के स्टूडेंट्स के लिए हीरा होने वाला है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं? सिर्फ इसलिए ताकि मैं आपको मजबूर कर सकूं कि आप इस पूरे वीडियो को देखो, और मैं चाहता हूं मेरे दोस्तों कि तुम इस पूरे वीडियो को देखो, इसलिए नहीं कि मेरे व्यूज बढ़ जाएं, इसलिए नहीं कि दूर तक जाए, ना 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 ना, ये बहुत ही क्वालिटी कंटेंट है मुझे लगता है। और अगर तुम्हें नहीं लगा पूरे वीडियो को देखने के बाद तो कमेंट सेक्शन बेटा तुम्हारे लिए खुला है, जितने निगेटिव कमेंट्स तुम कर सकते हो कर देना, लेकिन प्लीज इस वीडियो को पूरा देख लो क्योंकि वाकई में बहुत अच्छा कंटेंट बनाया है। और CUET 2024 भले दिन कम बचे हैं लेकिन तब भी अभी भी इंग्लिश में बेटा तुम्हारा भाई तुमको हारने नहीं देगा, क्योंकि हमेशा बोलता हूं मैं भाई खड़ा है, और अगर खड़ा है तो अंत तक लड़ेंगे, कुछ ना कुछ ऐसा करते रहेंगे कि भाई दूसरों से हमको लीड मिल जाए। शुरुआत करते हैं भैया, मेरा नाम है आदित्य तिवारी, आप सभी का स्वागत है अड्डा 247 के शानदार प्लेटफॉर्म पर। अभी लगातार कंटेंट की बात करते हैं और जब कंटेंट की बात हो जाएगी फिर कुछ और बात करेंगे। लास्ट में एक गोल्डन टिप है, एकदम लास्ट में एक गोल्डन टिप है, तब तक रुक करके बैठना। सुनो, CUET 2024 आ चुका है भैया, पेपर आपके 15 से स्टार्ट होने वाले। मैं इंग्लिश लैंग्वेज की बात करने वाला हूं। मैक्सिमम स्टूडेंट्स का ये है प्रॉब्लम कि अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है। जिन बच्चों का ये प्रॉब्लम नहीं है वो यहीं से वीडियो से जा सकते हैं, जिनको भैया तैयारी अच्छी है वो छोड़ सकते हैं इस वीडियो को। और ये वीडियो उन लोगों के लिए नहीं है कि मैं 200 में से 200 का वादा कर रहा हूं, नहीं, ये वीडियो आपको मुश्किल से 160 से 180 का वादा करेगा। मैंने क्या बोला, ये वीडियो आपको मुश्किल से 160 से 180 का वादा करेगा। 200 में से 200 इस वीडियो को देख करके नहीं आने वाले हैं, माफ कीजिएगा। तो जो लोग 200 में से 200 सोच रहे हैं वो अभी से वीडियो से हट सकते हैं। चलिए, तो अधिकतर जो स्टूडेंट्स, जो मेरे कई सारे स्टूडेंट्स हजारों से ज्यादा ही हैं, मेल से कनेक्टेड है, कोई व्हाट्सएप से, कोई टेलीग्राम से, कोई कम्युनिटी पर ऐप पर, तो वो सभी बताते हैं भैया अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है तो क्या करें। तो अधिकतर स्टूडेंट्स की जो प्रॉब्लम है भैया उसका मैं सोल्यूशन लेकर के आया हूं कि टॉपिक कम लेकिन मार्क्स ज्यादा। आपको टॉपिक कम बताऊंगा लेकिन आपको मार्क्स बहुत ज्यादा मिलेंगे। और एकदम लास्ट में इस वीडियो को बेटा एक खतरनाक गोल्डन एडवाइस है बेटा, जिसको मैं अभी तक की बेस्ट एडवाइस मानता हूं और जो सभी टॉपर्स का डेडली वेपन रहा है। और मेरी बातें खोखली नहीं जाएंगी, जब तुम देखोगे मेरी बात को तो तुम मानोगे हाँ भाई आप सही बोल रहे थे। अब टॉपिक कम लेकिन मार्क्स ज्यादा, यहां पर लिखा हुआ है मोस्ट स्कोरिंग टॉपिक्स। मैं उन टॉपिक्स की बात करने वाला हूं और सिर्फ टॉपिक्स की बात नहीं करूंगा, तो मैं यह भी बताऊंगा कि कैसे तुम उन टॉपिक्स को केटर करो, कैसे तुम उन टॉपिक्स के साथ खेलो, कैसे तुम उन टॉपिक्स के क्वेश्चंस को अच्छे से कर सको, जिनको मैं कम टाइम में बता सकता हूं। तो भैया कौन से हैं वो टॉपिक्स, आइए। सबसे पहला और सबसे ज्यादा नन्हा सा दुलारा सा जो CUET को बड़ा पसंद है, एनटीए से क्वेश्चन जरूर पूछेगा, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। आप सभी को पता है बेटा 2022 हो चाहे 2023, 75 से 90 मार्क्स का आया है, यानी कि 200 मार्क्स में से अगर कोई तुमको 75 टू 90 मार्क्स देकर के जा रहा है तो तुम उसको छोड़ ही नहीं सकते। और यह कारण नहीं बताना कि भैया कठिन है, कठिन बिल्कुल भी नहीं है, कठिन बिल्कुल भी नहीं है। अब जवाब आएगा, सवाल आएगा तुम्हारे मन में कैसे करना है। मैंने बोला था ये वीडियो सिर्फ ऐसा नहीं कि मैं बता करके चला जाऊं कि ये है ऐसे, ना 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 ना, कैसे करना है वो भी बताऊंगा, लेकिन तब भी कोशिश रहेगी 20 मिनट के अंदर वीडियो खत्म हो जाए। कैसे करना है, हाउ, तो भैया सोल्यूशन लोडिंग कर रहा है, चलो आ जाओ।
ये है भैया स्टेप्स, सिर्फ ये चार स्टेप्स फॉलो करने हैं बेटा। अभी तक मैं कम से कम कम से कम बेटा सात आठ मॉक्स करवा चुका हूं पेड में, और फिर उसके बाद भैया यूट्यूब पर तीन चार करवा चुका हूं। तो मैंने जितने देखे क्वेश्चंस, अगर आप इस सीक्वेंस को फॉलो करते हैं कि कैसे आपको इस रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के भूत से लड़ना है, जो कि CUET का लल्ला है, CUET जरूर पूछता है क्या। सबसे पहला आपको क्वेश्चंस पहले पढ़ने हैं, पैसेज नहीं पढ़ने, टाइम बचाएगा। दूसरा काम क्या करना है, क्वेश्चन पढ़ने के साथ साथ आपको ऑप्शंस भी पढ़ने हैं। तीसरा काम क्या करना है भैया, अंडरलाइन करिए कीवर्ड्स को। अंडरलाइन कैसे करेंगे, क्योंकि आपका इस बार पेपर ऑफलाइन हो रहा है बाबू मोशाय, पेंसिल लेकर के रखना, अंडरलाइन करना कीवर्ड्स को। कीवर्ड्स क्या होते हैं आप कीवर्ड समझ पाएंगे, वाई हाउ के बाद जो भी वर्ड्स आ रहे हो भैया वो कीवर्ड्स कहलाएंगे आपके क्वेश्चन में, और ऑप्शंस में भी कुछ ना कुछ कीवर्ड करते रहना। उसके बाद रीड द पैसेज, पैसेज को पढ़िए, जो कीवर्ड आपको मिले थे जहां भी लाइन में मिल जाए उस जगह से आंसर उठा करके टिक करिए, जाकर के आपका आंसर आ जाएगा। अब रीड पैसेज, इस समय बेटा दो तीन चीजों का ध्यान रखना है। कठिन वोकैबुलरी है, डरना नहीं है, लंबा पैसेज है पढ़ते चले जाओ, रुकना नहीं है। तीसरी बात बेटा, जो फालतू का स्टफ है उसको रफ्तार से निकाल दो। बहुत सारी चीजें होंगी जो इररिलेवेंट होंगी किसी भी एक पैसेज में, इसीलिए क्वेश्चन पढ़ना जरूरी है ताकि तुम समझ सको तुम्हारा आंसर कहां से आ रहा है। ठीक है, अगर तुम्हें अभी भी मेरी बात समझ नहीं आ रही, इसी चैनल पर जाकर के कोई देख लेना, मेरा मॉक टेस्ट करवाया होगा, उसमें तुम देख लेना, शुरुआत के लगभग दस पंद्रह मिनट तुम्हें उतने में आइडिया लग जाएगा कैसे इससे खेलना है बेटा। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बहुत ही आसान है बेटा, बिल्कुल आसान है। CUET के लेवल पर तो मैं बोल सकता हूं बेटा डंके की चोट पर बहुत आसान है, ठीक है ना। दूसरा टॉपिक, यहां से आपके भैया seventy five to ninety marks cover हुए, आगे आते हैं। दूसरा टॉपिक है बेटा वोकैबुलरी। हाँ हाँ मुझे पता है तुम्हारे डर का दूसरा नाम है वोकैबुलरी, बहुत वास्ट है भैया, कैसे लिख दिया आपने, कम टाइम में कैसे होगी। सुनो मेरी बात, ये आती है बेटा पचास से साठ मार्क्स की, लेकिन मैं जितना तुम्हें बताने जा रहा हूं उसमें पचास से साठ मार्क्स नहीं आएंगे। पचास से साठ मार्क्स का मतलब दस से बारह क्वेश्चंस, एक क्वेश्चन चार नंबर का है, सॉरी पांच नंबर का है, तो दस गुणे पांच पचास। जो ये चीजें पढ़ लेगा, पीवाईक्यूज पुराने दिखा लो दो हज़ार बाईस तेईस के जितने भी मिल जाए, उसके साथ द वायरल वोकैब शो जो कि साइंस अड्डा पर तुमको मिल जाएगा, जाकर सर्च करना साइंस अड्डा पे या फिर ऐसे यूट्यूब पर सर्च करना the viral vocab show भाई Aditya Bhaiya, मिल जाएगा। दस बारह सेशंस होंगे, उनको देख लेना, सारे के सारे पीवाईक्यूज हैं। उसके बाद मैराथन क्लास जो मैं लूंगा आप सभी के लिए, प्लस आप लोगों को मॉक टेस्ट से जितने मिल जाए, जितने इतने से मिल जाए। मैं नहीं बोला कोई किताब खरीदो, अब टाइम नहीं है बेटा, अगर नहीं किए वोकैब तो अब कर भी नहीं पाओगे, लेकिन इतना कर सकते हो। इतने में तुम्हारे लगभग ढाई सौ तीन सौ वोकैब हो जाएंगे बेटा। और इतने अगर तुमने कर लिए तो मैं तुम्हें इस बात का दावा कर सकता हूं यार कि ये वोकैब करने के बाद, और वोकैब सिर्फ ऐसे मत करना कि क्वेश्चन का आंसर देखा ना, क्वेश्चन का आंसर दिया और जो ऑप्शंस हैं उनको जरूर पढ़ना, क्योंकि जो ऑप्शंस है दो हज़ार बाईस तेईस के वो दो हज़ार चौबीस में क्वेश्चन बनकर के आएंगे। मैं इतना कह सकता हूं कि इन पचास साठ में से तुम्हें एटलीस्ट बेटा तीस नंबर मिल जाए, हाँ आधे ही बोलूंगा, एटलीस्ट तीस नंबर, क्योंकि ये बड़ा सेक्शन है, इसमें तुम्हारे होमोफोन्स आ जाएंगे, एंटोनिम आ जाएंगे, ईडियम्स आ जाएंगे, सिनोनिम आ जाएंगे, दुनिया भर की चीजें आ जाती हैं, इसलिए मैं बोलूंगा तीस नंबर मैक्सिमम तुम पाओगे, और भी ज्यादा पा सकते हो पर एटलीस्ट तीस तो पाओगे। पांच क्वेश्चन तो फॉर श्योर बेटा इन सेक्शन से फंस जाएंगे, ठीक है। कोई किताब नहीं लेनी है, केवल पीवाईक्यू पर काम करो। द वायरल वोकैब शो बेटा बारह वीडियोस है, मुश्किल से एक वीडियो पंद्रह सोलह मिनट का है, उनको जाकर के देख लेना, तुम्हारा भला हो जाएगा, ठीक है। आगे दूसरी तीसरा टॉपिक, तीसरा टॉपिक है वर्ब। वर्ब बेटा बहुत खिलाड़ी है। वर्ब तुम्हारे 15 से 20 नंबर, कभी-कभी 25 नंबर्स भी किसी किसी के सेट में बेटा ये तुम लोगों को दे जाएगा। कैसे? वर्ब तो इतना बड़ा टॉपिक भी नहीं, वर्ब बेटा अकेला नहीं आता है। वर्ब के अंदर सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट भी है, वर्ब के अंदर वॉइस भी है, वर्ब के अंदर नरेशन भी है। ये तीनों वर्ब के अंदर आते हैं बेटा, और इनको सॉल्व करने के लिए बहुत ज्यादा कठिनाई नहीं होती है। नरेशन का एक दो क्वेश्चन तुम्हें मिलेगा ही मिलेगा, वॉइस का तुम्हें एक आधा क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। और वॉइस को अगर सॉल्व करना है तो एक बेटा रूल है बी प्लस वी थ्री। नहीं समझ में आ रहा, जा करके देख लेना यूट्यूब पे मेरे में ही कोई ना कोई सेशन तुम देखना बेटा, वो एक एक अनसीन, सॉरी क्या बोल रहा हूं मैं, वॉइस का पूरा का पूरा एक मैंने वीडियो बना रखा है, उसको जाकर देख लेना, कोई दिक्कत नहीं आएगी, पूरा तुम उड़ा दोगे, ठीक है ना। दूसरा नरेशन, नरेशन में बेसिक रूल्स अगर कर लिए और एलिमिनेशन मेथड बहुत काम आएगा तुम्हारे, तुम्हारी निगाहें सिर्फ और सिर्फ अगर वर्ब पर रह गई, अगर तुमने मेरा कोई एक वीडियो भी देख लिया जिसमें वॉइस और मैंने नरेशन पढ़ाया अलग अलग वीडियोस में, आधा आधा भी वीडियो देख लिया, मैं नहीं बोल रहा पूरा देखो, आधा आधा भी देख लिया तो भी बेटा क्वेश्चन पेपर की इतनी औकात नहीं है कि वो तुम्हारे मार्क्स काट सके वॉइस और नरेशन में। इस बात का मैं दावा कर सकता हूं। क्यों बोल रहा हूं, तुम कोई वीडियो देख लेना जाकर के, ढूंढना बेटा साइंस अड्डा पर या Humanities Adda पर जाकर के मेरा कोई वीडियो देखना, अगर तुम्हें कहीं पर बेटा वॉइस और नरेशन पढ़ने को मिल जाए मुझसे तो वो पढ़ लेना जाकर के, बेटा तुम्हें पता चल जाएगा कि कैसे आखिरकार क्वेश्चन को अप्रोच करते हैं। मेरा क्वेश्चन अप्रोच करने का तरीका बहुत शानदार है, मैं अपनी मुंह मियां मिट्ठू बन रहा हूं। क्यों? क्योंकि मैंने बहुत सारे एग्जाम्स दिए हैं बेटा, और मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है कि आपके पास थ्योरेटिकल नॉलेज कितना ही हो, आप क्वेश्चन के साथ कैसे खेलते हैं, आप क्वेश्चन से कैसे जबड़े से उसके आंसर निकाल लाते हैं, ये एक स्मार्ट बच्चे का काम होता है। भले उस बच्चे को ज्यादा ना आता हो, पूरे रूल्स ना आते हो, पर उसको एलिमिनेट करना आता है, पर उसको क्वेश्चन में से आंसर निकालना आता है, क्योंकि भैया आंखों के सामने तुम्हारे ऑप्शंस होते हैं और उन आंखों के सामने दिए गए आंसर को अगर तुम पहचानना जानते हो तो बस तुम्हारा काम हो जाएगा, ठीक है। आगे आइए, वर्ब इंपॉर्टेंट 15 से 20। अगला टॉपिक बेटा रीअरेंजमेंट, सिखाऊंगा इसी वीडियो में सिखाऊंगा कैसे करना है, ठीक है ना। अलग से भी वीडियोस होगा, जाकर के डिटेल में देखना हो देख लेना। रीअरेंजमेंट बेटा तुम्हें 10 से 20 Marks देकर के जाएगा, यानी कि तीन क्वेश्चन मैं मान करके चलता हूं, दो तीन क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, दो क्वेश्चन आए तो 10 नंबर, तीन क्वेश्चन आए तो 15 क्वेश्चन, चार क्वेश्चन मैक्सिमम केस में आ गए तो 20 नंबर, ठीक है। बिल्कुल लॉजिकल बात चल रही है अभी तक। इनको करने का तरीका क्या, सिर्फ तीन स्टेप्स बेटा। एक एलिमिनेशन मेथड का फॉलो करना, दूसरा मैंडेटरी पेयर को फॉलो करना, तीसरा नॉन मैंडेटरी पेयर को। और कुछ बेसिक रूल्स देख लो, बेसिक आओ जरा, यहां पर लिखा सिंपल हैक्स, 99% टाइम, कितनी टाइम बेटा, 99% टाइम्स, 99% टाइम्स जो तुम्हारा सेंटेंस होगा, 99% टाइम जो तुम्हारा सेंटेंस होगा वो किससे स्टार्ट नहीं होगा, वो किसी वर्ब से स्टार्ट नहीं होगा, वो किसी प्रेपोजिशन से स्टार्ट नहीं होगा, वो किसी कंजंक्शन से स्टार्ट नहीं होगा, वो वाई हाउ that जैसे शब्दों से, यानी कि तुम्हारे रिलेटिव प्रोनाउन से स्टार्ट नहीं होगा, इन सभी से स्टार्ट नहीं होगा। 99% ऐसा नहीं होगा ही नहीं, 99% केसेस में नहीं होगा। कुछ मैंडेटरी पेयर होते हैं कि भैया अगर तुम्हें दिख रहा है बेटर, तुम्हें एक पार्ट में दिख रहा है बेटर, तो भैया अगर किसी दूसरे पार्ट में तुम्हें कहीं then दिख रहा है, इसका मतलब ये वाला अगर पी पार्ट में था और ये वाला अगर आर पार्ट में था, तो भैया पी आर क्या बन जाएगा, एक मैंडेटरी पेयर बन जाएगा। वैसे ही नॉन मैंडेटरी कि भैया ये तो आ ही नहीं सकता, जिसको ऑप्शन के साथ खेलना आता है, एलिमिनेट करना आता है, भाई साहब मजा आ जाएगा तुमको, और इस क्वेश्चन में कभी गलती नहीं करोगे और पूरे पूरे नंबर लेकर के आओगे। ये तीन तरीके हैं बेटा जिनको तुम्हें फॉलो करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है।
दिक्कत आए मैराथन करवा रखी है बेटा, उस मैराथन को जाकर के देख लेना सेशन में, दस घंटे की होगी, नौ घंटे की, आठ घंटे की मैराथन होगी, उसको देख लेना बेटा, कहीं दिक्कत नहीं आनी है, ये सारी चीजें तुमको वहां पर मिल जाएंगी, ठीक है ना। आगे आइए, उसके बाद भैया क्वेश्चन टैग। क्वेश्चन टैग बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, बताया भी है कैसे क्या करना है, बताता हूं। क्वेश्चन टैग बेटा सात से आठ रूल है मुश्किल से, सेवन टू एट रूल्स तुम्हारे, मुश्किल से नौ रूल मान लो, और पांच से दस मार्क्स पक्के, एक दो क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, ठीक है ना। क्वेश्चन टैग से एक सौ दो क्वेश्चन आएंगे। क्वेश्चन टैग में ध्यान किन चीजों का देना, सिर्फ दो चीजों का, एक प्रोनाउन का, कहां लिखा है मैंने, लिखा भी है कि नहीं लिखा है, लिखा है, एक प्रोनाउन का ध्यान देना और दूसरा हेल्पिंग वर्ब का ध्यान देना, सिर्फ दो चीजों का। और सुनो एक बेसिक रूल, अगर तुम्हारा सेंटेंस पॉजिटिव है तो उसका क्वेश्चन टैग निगेटिव बनेगा, अगर तुम्हारा सेंटेंस निगेटिव है तो क्वेश्चन टैग पॉजिटिव बनेगा। प्लस इसमें एब्रीविएशन यानी कि शॉर्ट फॉर्म का यूज होता है, इज नॉट नहीं लिखोगे, आर नॉट नहीं, हैज नॉट नहीं, यहां पर आपको लिखना पड़ता है short form, isn't, aren't, hadn't, haven't, can't, इस तरीके से, वुडंट, इन तरीके का आपको यूज करना रहेगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, और कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, फिर है बेटा सेंटेंस एंड क्लॉजेस। बस बस ज्यादा नहीं, बस यहां तक आके खत्म है, डरो नहीं अभी अभी। लेकिन यहां पर कुछ लिखा है बेटा, गोल्डन एडवाइस अभी बची है तुम्हारी, वो सुनकर के जरूर जाना। सुनो, मैंने बोला सेंटेंस और क्लॉज, सेंटेंस और क्लॉज के लिए भैया कोई वन शॉट देख लेना जाकर के, प्लस बेटा मॉक्स लगाना, मॉक्स से जितने ज्यादा क्वेश्चन मिल जाए तुमको वहीं से तुम सीख जाओगे कैसे एक असर्टिव सेंटेंस को एक्सक्लेमेटरी बदलते हैं, क्या होती है एडवर्ब क्लॉज, क्या होती है एडजेक्टिव क्लॉज, जाकर के कोई वन शॉट देख लेना बेटा, कोई भी देख लो, मैं अपनी नहीं देखने को बोल रहा, कोई देख लो बेटा, गूगल पर डालो, यूट्यूब पर डालो, कोई भी देख लो, जाकर के सीख जाओगे, सब टीचर्स अच्छा पढ़ाते हैं, ठीक है। उसके बाद ये तीन चार टॉपिक और है बेटा, आर्टिकल से एक दो क्वेश्चन जरूर आएगा तुम्हारा, एडवर्ब से क्वेश्चन आ जाएगा, फिगर्स ऑफ स्पीच से आना होगा तो एक दो क्वेश्चन आ जाएगा, इनको भी छोड़ना मत भैया। और बाकी गोल्डन एडवाइस, ऐसा नहीं मैंने सब बोल दिया पढ़ने को बेटा, मैंने कई सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच छोड़ दिए बेटा, एनालॉजी पढ़ने के लिए नहीं बोली तुमसे, और भी बहुत सारी चीजें छोटी छोटी जो मैंने तुमसे पढ़ने को नहीं बोली, कंडीशनल सेंटेंस मैंने तुमको पढ़ने को नहीं बोला। अब गोल्डन एडवाइस क्या है भैया, वो गोल्डन एडवाइस ऐसी है, वो गोल्डन एडवाइस कैसी है, वो गोल्डन एडवाइस ऐसी है जो कि हर टॉपर की मोस्ट डेडली वेपन होती है। बताओ जरा, हर टॉपर ऐसा कौन सा काम करता है जिससे वो टॉपर बनता है? तुम्हें भी पता है, मुझे भी पता है। वो होता है बेटा मॉक टेस्ट प्रैक्टिस। क्या होता है वो? Mock test practice. हर एक टॉपर, किसी भी चीज का टॉपर हो, नीट का टॉपर हो, यूपीएससी का टॉपर हो, तुम्हारा CUET का टॉपर हो, किसी भी एग्जाम का टॉपर हो, आईआईटी का टॉपर हो, बेटा मॉक टेस्ट जरूर देता है ताकि उसको अपनी औकात पता चले और वो लर्निंग कर सके। और वो कैब यहां से सीख जाओगे बेटा, बहुत सारे अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन होते हैं, थोड़ा बहुत सीख जाओगे तो बेटा 160 से 190, 180 की रेंज में आराम से लाई करोगे, आराम से। ज्यादा बोल सकता हूं पर मैं ज्यादा कमिट नहीं कर रहा, 180 के अंदर ही बोल रहा हूं। अगर तुमने मॉक टेस्ट को सही तरीके से यूज किया तो तुम फॉर श्योर बेटा और अच्छे नंबर लाओगे। और मॉक टेस्ट लेने किसकी है बेटा, दुनिया में तो बतेरी भी रही है, कहे तो भैया आप तो अपनी कंपनी की बेचोगे, लेकिन मेरा मजबूरी है। मैं गया था कुछ दिनों पहले दिल्ली, मैं हर बार अपने पेड में यूट्यूब पर बोलता हूं बेटा, मैंने बहुत सारी पब्लिकेशंस की किताबें देखी, कोई एक किताब मुझे ऐसी नहीं मिली जिसमें पूरा कंटेंट हो। और मैं इसलिए नहीं बोल रहा कि मुझे अपनी किताब बेचनी है ना, तुम्हें लेना ले लो जाकर के। मैं एज अ बड़ा भाई, as a teacher, as a समझदार व्यक्ति, तुम्हारा बड़ा भाई होने के नाते, मैच्योर होने के नाते तुमसे बोल रहा हूं बेटा, अड्डा की मॉक टेस्ट ले लेना and use code Y seven four three S for maximum discount. कैसे लेना है बताता हूं तुमको बेटा। भरपूर कंटेंट और रेलिवेंट कंटेंट। मान लो ये है यहां पर इंग्लिश एंड लैंग्वेज की है भैया, इंग्लिश की और जनरल टेस्ट की है, साइंस डोमेन की है, कॉमर्स डोमेन की, ह्यूमैनिटीज डोमेन की। मान लो कि तुम कॉमर्स डोमेन के हो, किसी भी डोमेन के हो, लेने का तरीका सेम है। मान लो तुम कॉमर्स डोमेन के हो, तुम यहां पर गए, तुम्हें यहां पर कोई कोड लगा दिखेगा CUET 28, तुम्हें कितने परसेंट का डिस्काउंट मिला? 28 का। नहीं, तुम्हें और ज्यादा डिस्काउंट लेना है 30% का। इसको हटा करके बाई नाउ पर जाओ और यहां पर कोड लगा देना बेटा, कौन सा? Y seven four three S, जो मैंने अभी तुमको बताया, जो मैंने तुमको अभी बताया Y seven four three S लगा दिया भैया, अप्लाई किया, तुमने देखा भैया आठ सौ चालीस रुपए की आ गई। कितने की आ गई? आठ सौ चालीस रुपए की। कैसे जाना है? गूगल को खोलो, गूगल में डालो भैया, सर्च करो अड्डा 24/7, सबसे ऊपर वाली जो वेबसाइट आ जाए उसको क्लिक कर देना, लार्जेस्ट वर्नाकुलर प्लेटफॉर्म करके, ये आ गई अड्डा, क्लिक किया। यहां पर, यहां पर तुमको, अरे नीचे आ जा रे बाबा, इधर चले चलो, ठीक है, ऑल कोर्सेज के ऑप्शन पर जाओ, यहां पर चले जाना किस पर, यूजी एंड पीजी पर। यहां पर आ जाओ बेटा CUET ug पर, CUET आर्ट्स या फिर CUET लैंग्वेज, मान लो लैंग्वेज एंड जनरल टेस्ट पर गए और यहां पर तुम्हें सारी मिल जाएंगी, ठीक है ना। English language, science domain, commerce domain, humanities domain. मान लो तुम लोग ह्यूमैनिटीज डोमेन के हो, इसको तुम्हें परचेज करना है, तुमने इसको हटाया, बाय नाउ पर गए, यहां पर कोड लगाया S sorry Y seven four three S, Y seven four three S लगाया, अप्लाई किया, ये लीजिए एट फोर्टी। कोई समस्या परेशानी आती है, और अब अगर तुम्हें अभी तक तुमने वीडियो देखा है तो मैं तुमसे चाहूंगा कि तुम कमेंट जरूर करो, या तो पॉजिटिव करना या तो निगेटिव करना, लेकिन जो तुम्हारे मन में है करना जरूर कि मैंने तुम्हारे लिए जो वीडियो बनाया वो रेलिवेंट है या बस केवल व्यूज लपेटने के लिए है, या फिर तुम्हें अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो जरूर लिख करके जाना बेटा, बिकॉज इट मैटर्स. अगर मैं मेहनत कर रहा हूं, रात का इस समय चार, सुबह का चार बज के तिरपन मिनट हो रहा है और मैं पूरी रात से वीडियोस बना रहा हूं कई सारे, तो अगर मैं कर सकता हूं तो आप लोग एक कमेंट जरूर कर सकते हैं, और ये मेरी आपसे विनम्र निवेदन रहेगा, ठीक है। अगर आपको मुझसे कॉन्टैक्ट करना है किसी भी तरीके से, you can email me on this Aditya dot Tiwari, this is my mail ID, Aditya dot Tiwari at the rate Adda two forty seven dot com, Aditya dot Tiwari at the rate Adda two forty seven dot com, ठीक है ना। ये रहेगी मेरी ईमेल आईडी। कोई भी समस्या परेशानी है मुझसे बात करनी है आप कर सकते हैं। कोड मत भूलिएगा Y seven four three S. दस दिन बचे हैं, आठ दिन बचे हैं, उतने में भी आप बेटा मॉक टेस्ट ले लीजिए, आपको मिल जाएगा, उसमें हाइब्रिड टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, और जल्दी से जल्दी लगाने की कोशिश कीजिए। मिलता हूं अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, और प्लीज कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है ना। जय हिंद।